Hello guys, welcome to my channel Madhu's kitchen में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ बहुत ही टेस्टी भिंडी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। एक बार आप मेरे तरीके से भिंडी की रेसिपी बनाकर देखिए, उम्मीद करती हूँ कि आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज की रेसिपी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 500 ग्राम भिंडी ली है और इनको मैंने पहले अच्छे से वॉश कर लिया था और उसके बाद इनको अच्छे से पोंछ लिया था। भिंडी में बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए। अच्छे से कपड़े से पोंछकर इनको हमें सुखा लेना है और फिर उसके बाद मैंने एक भिंडी के चार पीस कर लिए हैं। भिंडी आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमने भिंडी का हेड और टेल को काट लिया है और अब देखिए भिंडी में हम इस तरीके से चीरा लगा देंगे और इसके बाद देखिए इसको हम चार भागों में काट लेंगे। तो अगर आपकी भिंडी थोड़ी बड़ी हो तो आप उसको हाफ हाफ कर कर भी काट सकते हैं। तो यहाँ पर हमने सारी भिंडियों को काट लिया है। अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं नमक ले रही हूँ, आप अपने स्वाद के अनुसार यहाँ पर नमक ऐड करें और लगभग आधा चम्मच यहाँ पर हल्दी डालेंगे। आधा चम्मच ही मैं यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर ले रही हूँ, इसको भी डाल देंगे। एक से डेढ़ चम्मच यहाँ पर हम धनिया पाउडर डालेंगे। आधा चम्मच गरम मसाला लेंगे और यहाँ पर मैंने लगभग दो बड़े चम्मच के बराबर बेसन लिया है, उसको भी हम इसमें डाल देंगे। और अब यहाँ पर हम बेसन को और सभी मसालों को भिंडी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे कि हमारे सारे मसाले भिंडी के ऊपर अच्छे से कोट हो जाए। हमें बहुत अच्छे से इनको मिक्स कर लेना है। तो फ्रेंड्स, आप एक बार इस तरीके से भिंडी की रेसिपी ज़रूर बनाकर देखिए, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी और आप हर बार इसी तरीके से भिंडी बनाकर खाएंगे। और आप जिसको भी ये भिंडी की रेसिपी बनाकर खिलाएंगे ना, वो आपसे ज़रूर पूछेंगे कि आपने इसको कैसे बनाया है। तो यहाँ पर हमारी भिंडी मसालों के साथ बहुत अच्छी तरीके से कोट हो गई है। तो चलिए चलते हैं अब गैस की तरफ। तो यहाँ पर हमने गैस पर कढ़ाई रख ली है और अब हम इसमें दो बड़े चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। भिंडी की ये रेसिपी बनाने के लिए आप यहाँ पर सरसों के तेल का ही यूज करें, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है सब्जी में। तो तेल भी अब यहाँ पर गर्म हो चुका है। तो चलिए अब हम इसमें भिंडियों को डाल देते हैं। अच्छे से हम सारी भिंडियों को डाल देंगे। तो यहाँ पर हमने कढ़ाई में सारी भिंडियों को डाल दिया है और यहाँ पर देखिए हमें इन्हें इसी तरीके से चलाते हुए भूनना है, जब तक कि भिंडी अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए, जब तक हम इन्हें भूनेंगे। इससे हमारे मसाले अच्छे से भुन जाएंगे। इसके साथ जो बेसन है और मसाले हैं बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पर भुन जाएंगे। और गैस की फ्लेम हमने यहाँ पर मीडियम रखी है, मीडियम फ्लेम पर ही हम इनको यहाँ पर भुनेंगे। और यहाँ पर देखिए भिंडी अब थोड़ी-थोड़ी सॉफ्ट होनी शुरू हो गई है और यहाँ पर भिंडियों का कलर भी अब थोड़ा-थोड़ा चेंज होने लगा है और एक बहुत ही सुंदर सा कलर इनके अंदर आ रहा है। और यहाँ पर हमें इनको देखिए इसी तरीके से लगातार चलाते हुए भूनना है। बहुत ही अच्छी तरीके से और बहुत ही आसानी के साथ ये भुनकर तैयार हो जाती हैं।
और अब देखिए भिंडियों को भुनते हुए यहाँ पर पाँच से छः मिनट हो गए हैं और ये काफ़ी हद तक यहाँ पर सॉफ्ट हो गई हैं, बहुत ही अच्छी तरीके से फ्राई हो गई हैं। और भिंडियों में जो हमने बेसन डाला था ना, उससे इसमें एक बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ रही है। बहुत ही बढ़िया हमारी यहाँ पर सब्जी बनकर तैयार होगी। तो चलिए भिंडी अब अच्छे से भुन गई हैं और अब हम इनको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। सारी भिंडियों को हम कढ़ाई से निकाल लेंगे। और यहाँ पर हमने फिर से उसी कढ़ाई में दो चम्मच तेल और ले लिया है और इसको अच्छे से हम गर्म होने देंगे। तो तेल यहाँ पर अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें एक चम्मच जीरा डालेंगे और यहाँ पर हम आधा चम्मच अजवाइन डालेंगे। अजवाइन हमारे डाइजेशन के लिए बहुत ही अच्छा होता है, तो इसको आप ज़रूर डालें। तो यहाँ पर देखिए मैंने दो बड़े साइज की प्याज को इस तरीके से, ये देखिए इस तरीके से मैंने पीसेस में कट कर लिया है। एक प्याज के मैंने चार पीस किए, उसके बाद हमने उसको हाफ में कट कर दिया और देखिए इस तरीके से हमने उनकी लेयर को अलग कर लिया है। तो चलिए सारी प्याज को हम इसमें डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इसको देखिए इसी तरीके से भूनेंगे। हमको यहाँ पर प्याज को ज़्यादा नहीं भूनना है, प्याज को सिर्फ हमको यहाँ पर सॉफ्ट करना है, ज़्यादा हमको यहाँ पर प्याज को नहीं भूनना है। तो चलिए इसको हम अच्छे से भून लेते हैं। और इसी के साथ मैंने यहाँ पर दो हरी मिर्च को भी चीरा लगाकर इस तरीके से कट कर लिया है, इसको भी हम इसमें डाल देंगे और इनको भी हम अच्छे से भून लेंगे। इस तरह से जब हम भिंडी की सब्जी बनाते हैं तो उसमें प्याज का जो क्रंचीपन है बहुत ही अच्छा लगता है। तो इसीलिए हम यहाँ प्याज को ज़्यादा नहीं भूनेंगे, सिर्फ उसको हम सॉफ्ट होने तक ही यहाँ पर भूनेंगे। तो देखिए इसी तरीके से लगातार चलाते हुए हमें इसे भून लेना है। तो चलिए यहाँ पर हमारी प्याज भी अब सॉफ्ट हो गई है, इसका कलर भी अब चेंज हो गया है, हल्का हल्का गुलाबी इसमें कलर आ गया है, बहुत ही सॉफ्ट हमारी यहाँ पर प्याज हो गई है। तो चलिए अब हम इसमें फ्राई करी हुई भिंडी डाल देंगे। और अब देखिए भिंडी को हम प्याज के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इनको हम एक से दो मिनट तक इसी तरीके से भूनेंगे। और गैस की फ्लेम हमने यहाँ पर लो कर दी है, लो फ्लेम पर ही हम इसको यहाँ पर भूनेंगे और हम इसको खुला ही बनाएंगे, इसको हमें ढकना बिल्कुल भी नहीं है। अगर हम यहाँ पर भिंडी को ढक देंगे तो हमारी भिंडी जो है वो थोड़ा चिपचिपी बनेगी, इसलिए हमें इसको खुला ही बनाना है। तो चलिए ऐसे ही हम इसको चलाते हुए थोड़ा सा भून लेंगे। और हाँ, अभी वीडियो इसके बिल्कुल मत कीजिएगा क्योंकि अभी हमें इसमें दो Ingredients और डालने हैं जो हम अभी आपको दिखाने वाले हैं। वैसे तो भिंडी की सब्जी अभी से ही इतनी अच्छी लग रही है देखने में ही कि एकदम मुंह में पानी आ रहा है। तो यहाँ पर देखिए भिंडी को भूनते हुए यहाँ पर लगभग दो से तीन मिनट और हो गए हैं और भिंडी और प्याज काफ़ी सॉफ्ट भी यहाँ पर हो गए हैं। ये देखिए बहुत ही अच्छा इसमें कलर यहाँ पर आ रहा है। तो यहाँ पर देखिए अब हम इस टाइम इसमें एक चम्मच अमचूर पाउडर डालेंगे। अमचूर पाउडर डालने से इसमें बहुत ही अच्छा सा एक खट्टा सा टेस्ट आएगा, बहुत ही टेस्टी हमारी यहाँ पर भिंडी की सब्जी बनेगी। और इसी के साथ यहाँ पर हम एक चौथाई चम्मच गरम मसाला डालेंगे। लास्ट में गरम मसाला डालने से भी बहुत ही अच्छा सा एक फ्लेवर आता है सब्जी में और अच्छे से हम इनको मिक्स कर देंगे। ये देखिए अच्छे से हम सारी सब्जी को मिक्स कर लेंगे और एक से दो मिनट तक हम यहाँ पर इसको और भून लेंगे।
और ये देखिए आ रहा है ना एकदम मुंह में पानी, कितनी बढ़िया हमारी यहाँ पर सब्जी बनकर तैयार हुई है। इसे आप ऑफिस में लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं, बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं, पूरी पराठा नान किसी भी चीज़ के साथ खाइए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी यहाँ पर सब्जी बनकर तैयार हुई है। तो चलिए गैस की फ्लेम को ऑफ कर देते हैं। और यहाँ पर देखिए हमने सब्जी को सर्व भी कर लिया है और ये देखिए कितनी लाजवाब यहाँ पर सब्जी बनकर तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी आज की बनाई रेसिपी थोड़ी सी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। और जो चैनल पर पहली बार आए हों वो प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ में बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें, जिससे कि मेरी आने वाली सभी वीडियोज आप तक पहुंच सकें। Thank you and thanks for watching.